Fill in the blanks, choosing correct option. दोस्तों यहाँ पर आप देखिए ग्रीन कलर में एक दिया गया है, खाली जगह है, she dash around dash if anyone watch dash her. अब इन चार तीन ऑप्शंस में, में एक में आपको watch का यूज करना है, एक में look का यूज करना है और तीसरे में see का यूज करना है। क्या आप यहाँ करेक्टली फिलअप कर सकते हैं? नहीं ना? तो ठीक है, यही बताने के लिए आज का ये वीडियो लेकर आया हूं जिसमें आप watch look see में अंतर क्या है और इसमें समानता क्या है, यूज कैसे करेंगे, आज इसको हम देखने वाले हैं इसी वीडियो में। आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने जा रहा है। प्लीज़ अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें और लाइक ज़रूर दबाएं। और अगर आप पुराने दोस्त हैं, पुराने हैं तो प्लीज़ लाइक करना न भूलें, क्योंकि ये वीडियो, ये चैनल आपके लिए ऐसे ही उपयोगी वीडियो लाता रहता है जो कि आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है। एकेडमिक और अनएकेडमिक दोनों ही लाइफ में आपके लिए यह रामबाण काम हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर तीन शब्द हैं, look, see और watch. अब इन तीनों की ही मीनिंग हिंदी में होती है देखना। look मीन्स देखना, see मीन्स देखना, watch मीन्स भी देखना होता है। तो क्या इन शब्दों का उपयोग हम जहां भी चाहें, जैसे भी चाहें, जो मर्जी आए यूज कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते। तो अब हमें आज ये देखना है look, see और watch का किन किन कंडीशन में, कौन कौन सी शर्तों में, कहां कहां पर यूज हो सकता है। यह है पहले look. Look मीन्स देखना। look मीन्स देखना। अब समझिए, to make an effort to see something. समझ में आया? नहीं? अब कोई बात नहीं, बताता हूं। माने किसी भी चीज को देखने के लिए अगर आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ता है, प्रयास करना पड़ता है, आपको अपनी नज़रें स्पेशली वहां उठा करके देखनी पड़ती है, भले ही आप उसे देखना न चाहते हो। किसी के आग्रह पर, कोई आवश्यकता बस, ऐसी कंडीशन में look के लिए हम देखने के लिए look का यूज करेंगे। यहाँ पर न तो हम see का यूज कर सकते हैं और न ही watch का यूज कर सकते हैं। आप समझ गए होंगे। look मतलब ऐसी सारी चीज़ें जिसे आप इंटेंशनली अपने मन से, अपने विचार से नहीं देख रहे हैं, बल्कि आवश्यकता है या किसी का आग्रह है या किसी का आदेश है कि भाई देखो इसको, तब जाकर के आप अपनी नज़रें कहीं और से हटा करके उस बिंदु पर ले जाते हैं जहां पर कि आपको देखने को कहा गया है। ऐसी कंडीशन में आप देखने के लिए हंड्रेड परसेंट निश्चित, श्योर एंड सर्टेन look और केवल look का ही इस्तेमाल करते हैं। और अच्छे समझने के लिए आइए हम एग्जाम्पल देखते हैं।
अब ये है लुक मीन्स देखना। अब देखिए कौन सा यहाँ पर तीन एग्जाम्पल है। Look at me, look at the board, look at the board means आप बोर्ड पर देख नहीं रहे हैं, आपका इंटेंशन देखना नहीं है, आपका पर्पज, आपका उद्देश्य, आपका टारगेट वह देखना नहीं है, लेकिन कोई मुद्दा है, कोई पॉइंट है, कोई बिंदु है जिसे दिखाने के लिए आपको बाध्य किया जा रहा है, आपको बताया जा रहा है। ऐसे मुँह सामने वाला बोलता भैया look at the board, board को देखो, बोर्ड को देखो, क्योंकि आप बोर्ड देख नहीं रहे थे, आप बोर्ड पर देख ही नहीं रहे थे, आपका ध्यान कहीं और था। तो सामने वालों ने आपको कहा कि भैया बोर्ड को देखो, बोर्ड पर देखो, look at board, look at the board. आप समझ गए होंगे। दूसरा है लुक एट मी, मुझे देखो, मुझे, मुझे देखो, मुझे, है ना। मतलब आप अगर कहीं और बिजी हैं, कहीं और देख रहे हैं, कहीं और आप तल्लीन हैं, ऐसी कंडीशन में अगर आपको कहीं और देखना पड़े या और कहीं दिखाया जा रहा हो, ऐसे में देखने के लिए आप see watch का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे, वहां पर केवल और केवल लुक का यूज होगा। तीसरा देखें, look man, look man, what did you do, ए इंसान देख क्या किया तुमने, मतलब आपने कोई गलती करी है, आपने कोई गलती करी है और सामने वाला आपकी गलती को आपको बतलाना चाहता है, दिखलाना चाहता है, बोलता देख आपने यहां पर किया क्या। तो ये रहा आपके लुक का यूज, आप कैसे यहां पर कर सकते। अब नेक्स्ट वर्ड है सी, सी मीन्स देखना। अब इसमें क्या होता है, कब यूज करेंगे, कहाँ यूज करेंगे। To see something or someone without intention or purpose, माने किसी चीज को आप बिना किसी इंटेंशन के, बिना किसी उद्देश्य के, बिना किसी टारगेट के, बिना किसी पूर्वाग्रह के अगर देख लेते हैं तो वहां पर आप देखने की अंग्रेजी क्या लगाएंगे, सी लगाएंगे। अब एग्जाम्पल आप सुन लीजिए। यहाँ पर मान लीजिए आप कहीं, आप स्कूल जा रहे हैं, आप विद्यालय जा रहे हैं, आप ऑफिस जा रहे हैं, आप कहीं और जा रहे हैं, रास्ते में आपने एक हाथी देख लिया, एक बंदर देख लिया, एक रोगी देख लिया, ऐसी कोई चीज़ देख लेते हैं। तो आप घर से निकले थे उस हाथी बंदर रोगी को देखने को नहीं निकले थे, आप तो अपने गंतव्य तक जा रहे हैं, आप अपने ऑफिस जा रहे हैं, आप अपने स्कूल जा रहे हैं, लेकिन रास्ते में अकस्मात हाथी वो दिख गया। ऐसे दिख जाने कंडीशन में आप देखने की इंग्लिश सी का यूज करेंगे। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं और अच्छे से कंफर्म करने के लिए। अब ये है सी मीन्स देखना। अब कहाँ कहाँ है देखिए, I saw an elephant yesterday, कल मैंने एक हाथी देखा, कल मैंने एक हाथी देखा, मतलब हाथी देखने का मेरा कोई इरादा नहीं था, उद्देश्य नहीं था, ये मुझे कोई होमवर्क नहीं दिया गया था, मैं कहीं पर जा रहा था, कहीं पर किसी काम से जा रहा था, मेरा टारगेट कुछ और था कहीं जाने का, लेकिन रास्ते में मेरी आंखों के सामने वो पड़ गया।
इसलिए मेरी आंखों ने उन्हें देख लिया। आंखों के सामने पड़ जाने से वह हमारी नज़रों में आ गया। उसको देखने का न तो मेरा कोई इरादा था, न कोई उद्देश्य था। ऐसे में क्या हो गया? ऐसा मैंने एक हाथी देखा कल। सेकंड देखिए, Reena saw a monkey while going to school. Reena जब स्कूल जा रही थी उसने एक बंदर को देख लिया। अब रीना स्कूल जा रही थी, बंदर देखने नहीं जा रही थी। वो घर से निकली थी बैग लेकर के, तो बंदर देखने के लिए नहीं बल्कि स्कूल जाने के लिए, स्कूल पहुंचने के लिए। लेकिन रास्ते में अकस्मात हाथी आंखों के सामने, नज़रों के सामने आ गया तो उसे देखना पड़ गया। मतलब यहाँ कोई इंटेंशन नहीं है, यहाँ कोई उद्देश्य नहीं है, यहाँ कोई पर्पज नहीं है। सिंपली, या यूँ कह सकते हैं, सिंपली किसी चीज़ को देख लेने के लिए आप वहाँ पर देखने के लिए क्या यूज करेंगे? सी सा सीन का करेंगे। लास्ट सेंटेंस यहाँ तीसरा देखिए, they see a TV in his room. उन लोगों ने उसके कमरे में एक टीवी देखा, एक टीवी देखते हैं, वे लोग उसके कमरे में टीवी देखते हैं। ठीक है, वो टीवी देखने नहीं गए, वो गए थे किसी और काम के लिए, लेकिन वहाँ पर टीवी कमरे में रखा गया था, आँख के सामने आ गया, नज़रों सामने आ गया, तो वहाँ पर वो दिख गया। देखने का काम किया नहीं गया, बल्कि अकस्मात अचानक ऑल ऑफ सडन वह दिख गया। तो दोस्तों मुझे पूरा विश्वास है आप सी का देख चुके होंगे। अब आइए देखते हैं अगला वर्ड। ये रहा आपके सामने watch. Watch मीन्स भी देखना होता है, लेकिन क्या देखना? To see something or someone in order to learn, माने किसी चीज को आपको सीखने को उद्देश्य से, आप समझने के लिए, निगरानी करने के लिए, बारीकी से जानने के लिए कोई चीज़ देखते हैं तो वहाँ पर आप watch लगाते हैं। और साथ साथ एक चीज़ और हो सकती है, अगर कोई मूविंग ऑब्जेक्ट है, घूमता हुआ, चलता फिरता हुआ, उसको देखते हैं तो आप देखने की english वहाँ पर watch का यूज करते हैं। आइए एग्जाम्पल से और अच्छे से हम इसको समझ जाएं। Watch देखना, watch देखना। First, she is watching TV, यहाँ जी है, she is watching TV, वह टीवी देख रही है। अब टीवी क्या है भाई? टीवी कोई देखेगा तो वहाँ पर एक से ज़्यादा सेंसरी ऑर्गन्स का, इंद्रियों का उपयोग होगा। सिर्फ आंखों से देखने की बात नहीं है, आंखों से देखने के साथ साथ वह कानों से आवाज़ भी सुनेगी, दिमाग में आइडिया भी लगाएगी कि क्या हो रहा है, इसके बाद क्या होगा, इसके पहले क्या हुआ होगा। मतलब एक बहुत बारीकी से किया जाने वाला निरीक्षण का कार्य है। Watch निरीक्षण कर, कर रही है, माने उस कहानी में, उस गाने में कौन कौन चीज़ें हैं। ऐसे सिंपली ये समझ लीजिए, अगर किसी चीज़ को आप देखते हैं और वो देखने में आपकी कई ज्ञानेंद्रियां काम करती हैं, ऐसे में भी आप देखने के लिए लुक या सी का यूज नहीं करेंगे, बल्कि वहाँ watch का करेंगे। दूसरी बात, जब टीवी चल रही है तो मूवमेंट है ना, पिक्चर हिल डुल रहे हैं, आप वहाँ watch करेंगे। अगर वही टीवी बंद होती, टीवी ऑफ होती, तो वहाँ देखने के लिए आप सी का यूज कर लेते। नेक्स्ट है दे हैव वॉच्ड प्लेयर, उन लोगों ने खिलाड़ियों को देखा वाइल प्लेइंग, माने खिलाड़ी खेल रहे हैं, उन लोगों ने देख लिया खिलाड़ियों को। अब खिलाड़ी में यहाँ मूवमेंट है, तो खिलाड़ियों को देखने का मतलब खिलाड़ी को देखेंगे, उनके एक्शन को देखेंगे, रिएक्शन को देखेंगे, उनकी प्रतिक्रिया को देखेंगे। यहाँ पर कई चीज़ें, कई इंद्रियां, कई सेंसरी आर्गन्स काम कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर देखने की अंग्रेजी आप क्या लगाएंगे, watch, watch, watch. Third, did you enjoy watching video, क्या आपने वीडियो देखने का एंजॉय किया? अब यहाँ वीडियो देखने की बात है, अब वीडियो में सीधी बात है, मूवमेंट है, गमन है, मूवमेंट मोशन है, इसलिए आप वहाँ पर watch लगा दिए। फोर्थ है I like to watch this picture, I like to watch this picture, मैं इस पिक्चर को देखना पसंद करता हूँ। क्यों? अब पिक्चर है, पिक्चर में कुछ बारीकियां होगी, निरीक्षण करने होंगे, दिमाग भी लगेगा और आपकी निगाहें भी लगेंगी। इस प्रकार से वहाँ पर देखने के बाद क्या करेंगे, watch का इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों अब आप लोगों ने, मुझे पूरा विश्वास है, समझ गए होंगे look see watch का यूज कैसे करेंगे। तो फिर कंफर्म करने के लिए आइए चलते हैं, जो एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था क्या अब वो आपको आ गया है। ये देखिए, fill in the blanks with suitable choosing correct option, नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, उस ऑप्शन पे चुनना है। सी अराउंड, ध्यान देना, सी अराउंड डैश डैश। अब यहां क्या होगा, सी लुक्ड अराउंड, है ना, चाहता तो नहीं था, उसने अपने चारों तरफ आसपास में देखा। क्या देखा, if anyone was to see, या देखने के लिए, पाने के लिए कि if anyone was watching her, watching her, क्या कोई उसे watch तो नहीं कर रहा है, कोई देख तो नहीं रहा है। तो आपका आंसर हो जाएगा she looked around to see if anyone was watching her. तो दोस्तों ये रहा आपका आंसर। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। और अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो आप सब्सक्राइब करना ना भूलें, और आप पहले देख चुके हैं, सब्सक्राइब कर चुके हैं तो भरपूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि ये वीडियो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे और आपको वह थैंक्स बोल सकें। अब मैं बोलता हूं थैंक यू वेरी मच। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी ही सुंदर ज्ञानवर्धक ग्रामेटिकल एकेडमिक अनएकेडमिक वीडियो के साथ।